पियाई की अनेक उपलब्धियों में से एक उपलब्धी ऐसी है जिसने हमारे खेत की तस्वीर ही नहीं बलकि हम किसानों की तकदीर भी बदल दी इस करामाती उपहार का नाम है बायो वीटा अब मैं पियाई के वरिष्ट अधिकारी श्री शान का स्वागत करता हूँ नमस्कार किसान भाई और पहनों बायो वीटा पी आई के अत्यधूनिक वा प्रमानिक अनुसंधान पर आधारित एक अनुठा उपाथ है जो उत्तरी एट्लांटिक सागर में प्रकृतिक रूप से उगनेवाली समुद्री खास एस पो फाइलम मोडोसम से बना है बायो वीटा की शुद्धता और गुंबत्ता का प्रमार कई राष्ट्रिये और अंतर राष्ट्रिये क्रिशी विश्वित्यालेयों और अनुसंधान केंद्रों ने किया है बायो वीटा का प्रयोग सभी प्रकार की फसलों में किया जा सकता है शुक्रिया शुरिमान तो भाईयों अब सुनते हैं बायो विटा की कहानी एक खुशहाल किसान की जुबानी नमस्कार भाईयों और बहनों मैं बलराम आप सब के साथ अपना अनुभव बाटना चाहता हूं पी आई द्वारा निर्मित बायो विटा से कई वर्षों तक ना सिर्फ मुझे उच गुडवत्ता वाली फसले मिली बलकि मेरी जमीन की उर्वरक शक्ती भी बरकरार रही जिसके लिए मैं पी आई का तहे दिल से शुक्रिया आदा करता हूं क्या बात है बलराम पई हमको भी अपनी खुशाली का राज बताओ अरे मेरी ही नहीं पूरी गाउं की खुशाली का राज जानना हो तो हमारे गाउं आओ और खुद देखो गोपाल भीया हमारे गाउं में आपका स्वागत है और सुनाइए कैसे आना हुआ तुमसे तुम्हारी अच्छी फसल का राज जानने आया हूँ हमारे गाहों की फसलें बहुत कमजोर और बेजान होती जा रही है पता नहीं क्यूं पर धीरे धीरे जमीन की उपजाव ख्यमता भी कम हो रही है अरे गोपाल भाहिया आप चिंता ना करें केवल यही है आपकी समस्या का समाधान बायोविटा साट से अधिक प्राकृतिक पौश्टिक योगीकों का मिश्रण है जो फसलों की कुडवत्ता को बनाए रखता है बायोविटा भारत में सबसे ज्यादा बिकने वाला असली समुद्री शैवाल से बना उत्पाद है बायोविटा का इस्तमाल कैसे कर सकते हैं? बायोविटा का प्रयोग सभी प्रकार की फसलों में किया जा सकता है आईए अब जानते हैं कि प्यास की फसल में बायोविटा का प्रयोग कब और कैसे करना चाहिए बायोविटा का इस्तमाल हमें प्यास के मुख्य अवस्थाओं में करना चाहिए किसानों दोरा प्रयोग की सुविधा के लिए बायोविटा दो रूप में उपलब्ध है बायोविटा दानेदार और बायोविटा तरल बायोविटा दानेदार का प्रयोग 4 किलो ग्राम प्रती एकड की दर से खाद के साथ मिला कर रुपाई से 10 दिन के भीतर करना चाहिए जिसे की रोप जमीन में जल्दी और अच्छी तरह से स्थापित होती है इसके बाद बायोविटा का दूसरा प्रयोग बायोविटा तरल के रूप में 250 मिलिलीटर प्रती एकड की मात्रा से रुपाई के 35 से 40 दिनों के बाद या फसल की वनस्पतिक अवस्था पर करना चाहिए बायो विटा तरल के रूप में 300 मिलिलिलिटर प्रती एकड की दर से रुपाई के 55 से 60 दिनों के बाद या कंद बनने की प्रारंभिक अवस्था में करना चाहिए अब आप अपने खेतों में इसको इस्तेमाल करो और खुद जानो अगर तुम कहते हो तो मान लेता हूँ अरे गुपाल वहा तुमारी फसल तो बहतर गुनत्ता वाली और स्वस्थ है और कंदो का अकार भी ज्यादा मोटा होने के साथ साथ वे ज्यादा चमकदार भी है और कंदो का अकार भी एक समान है इस दमदार फसल के तो ज्यादा दाम मिलेंगे मुख्या जी ये सब तो बायो वीटा का कमाल है बायो वीटा के प्रयोग से फसले मिट्टी में उपलब्द पोशक तत्वों वा नमी का अधिक अवशोशन करती है जिससे हमारी फसल अंदर से मजबूत एवं स्वस्त बनती है तथा विप्रीत परिस्थितियों का अच्छे से सामना करती है बायो वीटा के लगातार प्रयोग से मेरी फसल की क्वालिटी तो अच्छी है ही मिट्टी का स्वास्ते भी सुधरने लगा है आज कल एक असली के 100 नकली होते हैं असली बायो वीटा की क्या पहचान है भाई बायो वीटा लीक्वेट की बोतल पर P.I.E. के होलोग्राम वाली सील लगी होती है जबकि बायो वीटा दानेदार के पैक में होलोग्राफिक एफेक्ट दिखाई देता है फिर भी कोई शंका हो तो पैक पर लिखे टोल फ्री कस्टमर केर नंबर 18000-208-1008 पर बात कर लो अब नए अफदार में बायो वीटा का वादा सर्वोत्तम उपच धन धान ये ज्यादा झाल